तो आपने तो बात पता ही दिया है, पबलुक तो आए ही हुए है इसे मिलने के लिए बादशी तो होती रखी थी, लेकिन ये तय था कि एक तो जो आएंगे, इन्होंने आजी का सुमय दिया, और आज जो इनका मामला था जिसके बारे में जानते ही है, इनके साथ जो न्याय ह हुआ था, अब जिस तरह से जो भैसला आज आ गया, तो बहुत अच्छा हुआ है, तो इनके साथ हम लोग रही है, लेकिन अभी जो हम लोग आये हुए हैं, उसका मकसर इन्होंने बता दिया, हम लोग चाहते हैं कि पूरे देश में अधिक से अधिक पार्टियां एक हुँ, और बिल करके हम लोग लड़ेंगे, तो आज जो केंदर में हैं, वो पूरे देश के ये कोई काम नहीं कर रहे हैं, और समझ लिजे इतिहास बदल रहा है, इसलिए इन सब चीजों को देखते हुए, अपने देश के हिक्में और आजादी की लड़ाई हुए हैं, और किस तरह से देश आजाद हुआ है, और कितना ज्यादा काम होता रहा है परले से, काम तो करते नहीं, अब आप सब लोग मीडिया के साथ ही हम आपका नमन करते हैं, आपके हम खिलाप नहीं कुछ बोल सकते हैं, लेकिन हम जानते हैं कि आप लोगों के ऊपर भी किस तरह से कि कि कोई कोई बाप तो थोड़ा बहुता आप कह दिएगा लेकिन ज्यादा थर वो लोग अपनी तरफ से पुचार करवा रहें काम क्या कर रहे हैं देश मुखता ही है कहीं कोई काम हो रहा और अलग-अलग राज्यों में दूसरे पार्टी के लोगों ने जो काम किया उसके बा समाज में एक तरह का विवाद पैदा हो और ये नहीं होना चाहिए सब में एकता हिंदूो मुस्लिम कोई भी जातिके हो सब में कोई विवाद नहीं होना चाहिए ंद्यू एकता रहिए है आज भी बात करेंगे अब इसके बाग यह होगा कि कम मिटिंग सब लोगों की पुनी तो अभी तो आए हैं बस यही मकसद है इनका और हम लोगों का विचार तो एक ही है ना भी देश के हिर्थ में काम करेंगे कोई तरह से जो हमारा पुराना तीक हास का उसको बिल्कुल कायम रखेंगे तो यह सब चीजों के लिए करेंगा इनों को अपना करता है इनों का आजादी कि लिए इसे क्या मतलग दिए कि इनको कोई मतलग में अब वो सोख लिए कितना अपने अपने धंग से नई नई चीजों का नामकरन कुछ भी होते रहता है तो बिछेतर बात है तो इसलिए जग्वत इस बात की है कि एक तंग उदिन देश को एक जुट करना है और आगे बढ़ाना है तो जगर सभी लोग एक जुट हो करती करेंगे और उनका जब मुताब होगा अगले साल के चुनाओं में लोक्सभा के चुनाओं में तो फूब अच्छी तरह से सपलता इधर मिलेगी और फिर देश सही जिसा में आगे पड़िए मेरा सवाल देखें और जादा मजबूत होकर उबर के सामने आती पहला मैं मानता हूं देखो इसके जिस नजर्या से आप देखते हो ठीके कानोनी तोर पर मैंने इसका लिया शाहिए गलत हो सकता है लेकिन नईतिकता अगर देखे तो जिन लोगों को मेरे पिता जी ने मेरे पार्टे ने सब कुछ दिया वो लग उठकर मेरे उपर उमल्या उठाएं तो उनके लिए मैं मेरा विश्वास या विश्वास क्यों जतने की कुशिश करूँ तो ऐसे लोगों को आधिकारी नहीं है मुझे सवाल पूछने का जिन लोगों ने मेरे पार्टी से सब कुछ ल तो अभी जैसे मैंने नहीतिकता का पालं किया तो अगर इस मुख्यमांत्री में जरा भी कोई नहीतिकता होगी तो उपमुख्यमांत्री ने राज इस्तिपा देना चाहिए जैसे मैंने दिया महाविकास आगाडी मदे सुधा जिस्तर्वों प्रमुख्यमांत्री ने तुम्हाला मतला होते कि राजिनामा दिवु नका अपन प्लोर्ट टेस्ट वा साभूर गावू तुम्हावनिक राजकारणाला महत्पु दिला अधिकल साचकारणा पिल्ट असे तो करद ची का धरानी जा पक्षानी जाना सग्ड़काई दिला सग्ड़काई ख्यून सुध्धा जे माज़े पाठीत वार करा ले निगाले तैनी माज़ावरती अविश्वास आणवा है माला का पट्लेलने मैं एक सवता गद्दार तैनी के ला विश्वास घरना रहें करदून माला जर विश्वास घरना बुद्दार विचाने दाता सेल करते आयोगे तो युवाइं है आदेते हैं और तिविस्वी हैं जिस वराइकी आप बात करें हैं जो मिलकर सामने आए हैं इनमी इंदून का कितना एहम रोल और किस तर से देखेंगे आप अभी क्या रोल अभी क्या सिनेवा या नाटर थूड़ी है कि रोल कैसे रहेगा यह ने को ऐसे रोल रहेगा यह रोल तो जब यह अपना कुछ नहीं करना चाहते हैं यह जान लिजे हम तो सिर्फ चाहते हैं कि सब एक जुट को मिल करके सब लोग लड़े और हम लोग मिल करके पूरा का पूरा सिद्धान्त बना के देलें और देश को आगे बढ़ाएं